रोहित भाई का कहना यह है कि भैया मुझे भूमिगत तना समझा दीजिए। तो भाई साहब रोहित, चंदन, मोनू और गोलू, इन भाइयों का कहना है कि भाई साहब इतना गहराई से समझाइए भूमिगत तना कि जिंदगी भर नहीं भूलें। तो भाई यहाँ पर आप ख्याल रखना, मैं आपको क्लियरली इतना आसानी से बताऊंगा ना कि आप समझ ही जाएंगे। गाइज यहाँ पर आप आसानी से देखेंगे तो इजी में आपको दिख रहा होगा भूमिगत तना। ओके गाइस, भूमिगत तना को हम underground stem कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर। और इसके बाद मैंने आसानी से क्या लिख रखा है, तो जो तना भूमि के अंदर पाया जाता है उसे भूमिगत तना कहा जाता है। जी हाँ साथियों, आपको ख्याल रखना है कि जो तना भूमि के अंदर पाया जाता है उसे भूमिगत तना कहा जाता है, यानी जो मिट्टी के अंदर पाया जाएगा ना वही आपको कहलाता है भूमिगत तना, यानी इंग्लिश में बोले तो underground stem, ठीक है। तो क्या क्या मिट्टी के अंदर आपको तना पाए जाते हैं यहाँ पर आप समझिए। जैसे में मैंने लिख रखा है आलू, जी हाँ साथियों, आलू, हल्दी, अदरक, प्याज, लहसुन, केला, फर्न, कुमुदिनी और कचालू, जिमीकंद इत्यादि, ये सब हमारे भूमिगत तना है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको क्लियर हो गया हो तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए। Bye bye, take care.